मुखेमंत्री अशोग घ्यलोत मगलवार को बापुनगर इस सिद्खादे भवन पहुँचे जहाँ पर उन्होंने महत्मा गांधी की मूर्टी का अनावरण किया और साथी नव निर्मित भवन का उद्धाटन भी यहाँ पर किया इस कारिक्रम में सियम अशोग घ्यलोत ने कहा कि गांधी जयनती पर मैंने कहा था कि रारिसान सरकार एक वर्ष तक गांधी जयनती मनाएगी सिम ने कहा कि युवा पीधी में गांधी जी का संदेश पहुचाने के उत्देश़े को लेकर राज lumière लिये हैं वहीं जुरान सीम गहलोत ने राहुल बजाज के बयान का समर्थन किया और कहा कि ग्रैमंत्री की मौजूदगी में राहुल बजाज ने जो बात कही है उससे सरकार की आंखे खुलेंगी सरकार को पता होना चाहिए कि देश किस दिशा में जा रहा है सीम ने कहा कि राहुल बजाज के बोलने के बाद अब सभी उद्यमी अर्थविवस्था को लेकर बोलने लगे हैं एहले सभी उद्यमियों के मूँ पर ताले लगे हुए थे अब उससे योमी कट्वाओं के ग्रम अन्तिजी ने जो वापश किया है उसे सर्कार के आके खुलेगी शर्वाण स्कुर्ट प्रदावी कि जिता में देश जा रहा है अर्वेसा जा रही है और मिस्टर बजाज लाओं के मोलने के बाद में अब आपने खुल के लोग बोलने लगे हैं वर्ना सब अधीयमी बड़े-बड़े उद्यमी को मुझ पे ताले लगे रहे हैं परसों तक जब डॉक्टर मनमोन शीनी बोले हैं जब मिस्टर रवल बजाय बोले हैं उसके बाद इन्हा उमीद करता हूं कि उद्यमों को बड़े-बड़े उद्योपति इंह में इहिमत आ करने पड़े के बोलने के बाद में और डॉक्टर मनमोन शीनी जी में जो कच्छा चिला प्रस्तुत के आदेश का कि आज देश संकट के अंदर आ चुका है अर्थवरस्ता ग्रूप में और ये लोग समझ नहीं पा रहे हैं और शीकार नहीं कर रहे हैं अब मैं उमीद करता करेंगे उन्हों कुछ करने पड़े कर रहे हैं जित्ते की अर्थवरस्ता की पच्छी पर वापस इसकी बने ही